आज बिहार बोर्ड की कॉपी जांच का पहला दिन था और पहले दिन जो है पूरे बिहार के 133 केंद्रों पर कॉपी जांच की प्रक्रिया शुरू हुई और सभी जगह कॉपी जांच की प्रक्रिया जो है शाम शाम तक की गई। आपको बता दें कि साढ़े दस से ये कॉपी जांच की प्रक्रिया चली थी और इसमें लघु और दीर्घ उत्तरीय या ऑब्जेक्टिव में कितने मार्क्स मिले हैं सबको जानेंगे इस वीडियो में। बहुत सारी कॉपियाँ जो ऐसी है जो पेंडिंग भी हो गई है, आखिर पेंडिंग हो गई तो बिहार बोर्ड इसका क्या उपाय बताया है और क्या इसका किया गया है, कैसे इसके मार्क्स छात्रों को मिलेंगे, सबको जानेंगे इस वीडियो में कि आज कैसे कॉपी जांच हुई, कितने मार्क्स आपको बैठाए गए, लघु दीर्घ उत्तरीय में स्टेप वाइज मार्किंग का फायदा देखने को मिला या नहीं मिला। जैसा बिहार बोर्ड ने कहा था कि 10% ग्रेस मार्क्स, बोनस मार्क्स क्या आज की कॉपी में मिला या नहीं मिला, सब कुछ जानेंगे कि क्या बिहार बोर्ड ने जितना कहा था उतना आज फुलफिल हुआ या नहीं हुआ, कैसे छात्रों को लघु में कितने मिले, दीर्घ में कितने मिले, ऑब्जेक्टिव में कितने मिले, साथ ही साथ इंटर और मैट्रिक का रिजल्ट जो है वो कब फाइनली जारी कर दिया जाएगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। आज कॉपी जांच की एक एक पल की रिपोर्ट यहाँ पे मैं इस वीडियो में क्लियर करने जा रहा हूँ। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर ले ताकि बिहार बोर्ड की हर लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। जैसा कि आज कॉपी जांच का पहला दिन था तो काफ़ी टाइट सिक्योरिटी में कॉपी जांच की गई। जैसा कि बताया गया था कि 200 गज के अंदर जो है किसी को आने की अनुमति नहीं दी जाएगी। सेम उसी तरीके से जवान जो है वो तैनात किए गए थे बिहार पुलिस के, या किसी को भी 200 गज के अंदर जाने की अनुमति नहीं दी गई थी। आपको ये भी बता दें कि सेंटर पर, सभी सेंटर पर जो है वो उचित कंप्यूटर की व्यवस्था की गई थी और ऑनलाइन जो है कॉपी का मूल्यांकन का मार्क्स जो है आज बिहार बोर्ड की ऑफिस में भी भेजा गया। आपको बता दें कि काफ़ी अच्छी संख्या में कॉपी की जांच की गई क्योंकि प्रत्येक सेंटर पे करीब 200 से 250 जो टीचर थे वो कॉपी की जांच कर रहे थे। लेकिन कुछ ऐसी कॉपियां भी पाई गई जिसे जब कंप्यूटर ऑपरेटर ने जब उसे मार्किंग देने के लिए बैठाया सर्वर पे तो वो जो है उसमें किस स्टूडेंट की वो कॉपी है वो क्लियर नहीं हो पा रहा था। वैसी कॉपियां को पेंडिंग में अभी बिहार बोर्ड ने डाला है। आगे देखिएगा कि वो कौन सी कॉपियां है, कैसे यहाँ पे आ, बताया गया है कि आखिर वो पेंडिंग में क्यों चला गया है और लघु और दीर्घ उत्तरीय में टीचर ने कितने मार्क्स दिए हैं, ये सब कुछ आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले बात कर लें कि आज जो है ओएमआर सीट भी जांच हुआ है और वो ओएमआर स्कैनिंग मशीन से किया गया था, ठीक है, तो उसकी तो जांच चल ही रही थी, लेकिन लघु और दीर्घ उत्तरीय में काफ़ी अच्छे मार्क्स देखने को मिले थे। सभी टीचर्स ने जैसा कि बताया गया था कि स्टेप बाय मार्किंग जो होगी उस मार्किंग के तहत मार्क्स दिए जाएंगे। तो सबसे पहले टीचर्स ने पूरे पेज को पलट कर यहाँ पे चेक किया कि छात्र ने कितना लिखा है, क्या एक पेज छोड़ तो नहीं दिया है छात्र ने, ये सब कुछ वहाँ पे देखा गया था। जैसा कि आपको बता दें कि सभी के पास जो है आंसर शीट पहले से मौजूद था, तो टीचर को ज़्यादा यहाँ पे दिक्कत नहीं हुई। सभी विषयों की कॉपी की जांच जो है आज ही शुरू कर दी गई है। हर सेंटर पे अलग अलग विषयों की कॉपी की जांच हुई, ठीक है। किसी पे हिंदी की जांच हो रही थी, किसी पे अंग्रेजी की, तो किसी पे फिजिक्स की। सबसे ज़्यादा हिंदी और इंग्लिश के सेंटर बनाए गए थे। तो यहाँ पे जांच में यह भी देखा गया टीचर्स जो है वो स्टेप वाइज मार्किंग पे ही मार्क बैठा रहे थे। टीचर्स से जब पूछा गया बाहर निकलने पे कि आपने कैसे मार्क्स दिए, तो साफ साफ उनका कहना था जो बिहार बोर्ड की गाइडलाइन थी उसका बिल्कुल फॉलो किया गया है। सारा कुछ तो बताया नहीं जा सकता, लेकिन जिस छात्र ने जैसा लिखा था, जो बिहार बोर्ड की गाइडलाइन है जिससे स्टेप वाइज मार्किंग के प्रावधान दिए गए हैं, उसी मार्किंग पे हम लोगों ने मार्क्स बैठाए हैं। बात करें यहाँ पे लघु उत्तरीय, क्योंकि लघु उत्तरीय जो है वो दो मार्क्स का ही था। जब उनसे पूछा गया लघु उत्तरीय में क्या पूर्ण अंक दिया गया, क्या दो नंबर का दो नंबर छात्रों को दिया गया है, तो उनका कहना था हाँ, लघु उत्तरीय में किसी तरह की आ, अंकों की कटौती नहीं की गई है, लघु उत्तरीय में पूरे मार्क्स छात्रों को दिए गए हैं, क्योंकि वो दो नंबर का ही था तो उसमें कोई कटौती की तो कोई जगह ही नहीं रह जाती है। तो ऐसे में दो का दो मार्क्स दिया गया है, क्योंकि एक नंबर का तो ऑब्जेक्टिव ही हो जाता है और अगर छात्र ने सब्जेक्टिव आंसर किया लघु उत्तरीय तो उसे मिनिमम दो मार्क्स तो मिलने ही चाहिए, ऐसा टीचर का कहना था। इसलिए दो मार्क्स जो है लघु उत्तरीय में जो छात्र ने बनाया है, अगर कुछ भी लिखा है तो लघु उत्तरीय में उसे पूरे अंक दिए गए हैं, शॉर्ट आंसर में दो के दो मार्क्स उन्हें दिए गए हैं। बात करें दीर्घ उत्तरीय में कि दीर्घ उत्तरीय में आज की कॉपी जांच में क्या है, किस छात्र को कितना मिला है। दीर्घ उत्तरीय की बात करें तो हिंदी और इंग्लिश का पेपर छोड़कर सभी में छात्रों को काफी अच्छे मार्क्स देखने को मिले हैं, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश जो है वो ग्रामेटिकली पेपर हो जाता है और ऐसे में छात्रों को फुल मार्क्स नहीं दिया जा सकता, इसलिए हिंदी और इंग्लिश में छात्रों को लॉन्ग आंसर में फुल मार्क्स नहीं दिए गए हैं। किसी को फोर मार्क्स तो किसी को थ्री मार्क्स, यानी चार मार्क्स से ज्यादा बहुत कम ही को दिया गया है, जिसकी राइटिंग बहुत अच्छी है। बोनस मार्क्स जिसे मिला है उसे ही फाइव में फाइव मिला है। आपको बता दें कुछ छात्रों को हिंदी और इंग्लिश में भी बोनस मार्क्स मिल गया उनकी राइटिंग के कारण, तो उन्हें जो है फुल मार्क्स फाइव में फाइव मिल गया है, जो कि हर क्वेश्चन पे उन्हें एक एक नंबर का फायदा देखने को मिला है। जैसा कि बिहार बोर्ड ने पहले ही कहा था कि दस परसेंट बोनस मार्क्स दिया जाएगा, उसी के तहत ऐसा किया गया है कि एक क्वेश्चन पे उसे एक मार्क्स का फ्री में फायदा हो गया है, यानी हर सब्जेक्ट में उसे फायदा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जिनकी राइटिंग अच्छी है और जिन्होंने सुंदर पैटर्न में लिखा है। और आपको ये भी बता दें कि यहाँ पे साफ साफ ये भी बताया गया कि जो कॉपी जांच है वो काफ़ी स्पीड में की जा रही है। बिहार बोर्ड का साफ दिशा निर्देश है कि आठ मार्च तक तो कॉपी जांच पूरी कर ली जाएगी, इसीलिए आंसर शीट प्रोवाइड करा देने से हम टीचरों को उतनी दिक्कत नहीं हो रही है और आसानी से कॉपी जांच जो है काफ़ी आसानी से सभी टीचर यहाँ पे कर पा रहे हैं और स्टेप वाइज मार्किंग देने में ही बन रहा है। आपको ये भी बता दें कि जो कॉपी का मूल्यांकन हुआ सेम डे उसी टाइम जो है आपका मार्किंग जो है बिहार बोर्ड के ऑफिस में भेज दिया गया। लेकिन कुछ ऐसी कॉपियां थी जिनके जो टैली नहीं कर रहे थे, स्टूडेंट की पहचान में नहीं आ रहे थे, उसे फिलहाल जो है पेंडिंग रखा गया है। यानी फिलहाल जो अभी पेंडिंग रखा गया है क्योंकि उसके मार्क्स जो है उस पर बैठा दिए गए हैं, लेकिन कंप्यूटर पर भी उसके मार्क्स नहीं बैठाए गए हैं और ना ही Bihar Board के कार्यालय में भेजा गया है। इसमें गड़बड़ी क्या की हुई है, किस कारण से कॉपी जो है पेंडिंग हुई है, तो इसका साफ साफ कारण है कि बहुत सारे छात्रों ने जो आंसर शीट का नंबर है या क्वेश्चन का जो नंबर है उसमें जो है थोड़े हेर फेर कर दिए हैं। यानी कि क्वेश्चन का नंबर कुछ था और वहाँ पे जो नंबर डालना था उसमें कॉपी नंबर और जो आंसर की नंबर है उसमें जो है गलत फिल कर दिए हैं, जिस वजह से वो मिलान नहीं हो पाया है। लेकिन छात्रों को घबराने की बात नहीं की गई है, बाद में उसका आखिरी में मिलान कर लिया जाएगा, बचे हुए कॉपियों में उसका मिलान किया जाएगा, उसके बाद छात्रों का रिजल्ट जो है Bihar Board के पास भेज दिया जाएगा। यानी कुल मिलाकर टेंशन नहीं लेना है। और आपको बात कर लें कि रिजल्ट कब जारी होगा, क्योंकि जो यहाँ पे साफ साफ कहा गया है
पाँच मार्च तक हर हाल में कॉपी जांच समाप्त कर लिया जाएगा और उसके बाद तुरंत टॉपर वेरिफिकेशन किया जाएगा। सभी जिलों के टॉपर को बुलाया जाएगा, साक्षात्कार किया जाएगा और आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, जो कि आपके 15 मार्च से 17 मार्च के बीच जारी किया जाएगा।
नहीं बैठाए गए हैं और ना ही Bihar Board के कार्यालय में भेजा गया है। इसमें गड़बड़ी क्या की हुई है, किस कारण से कॉपी जो है पेंडिंग हुई है, तो इसका साफ साफ कारण है कि बहुत सारे छात्रों ने जो आंसर शीट का नंबर है या क्वेश्चन का जो नंबर है उसमें जो है थोड़े हेर फेर कर दिए हैं। यानी कि क्वेश्चन का नंबर कुछ था और वहाँ पे जो नंबर डालना था उसमें कॉपी नंबर और जो आंसर की नंबर है उसमें जो है गलत फिल कर दिए हैं, जिस वजह से वो मिलान नहीं हो पाया है। लेकिन छात्रों को घबराने की बात नहीं की गई है, बाद में उसका आखिरी में मिलान कर लिया जाएगा, बचे हुए कॉपियों में उसका मिलान किया जाएगा, उसके बाद छात्रों का रिजल्ट जो है Bihar Board के पास भेज दिया जाएगा। यानी कुल मिलाकर टेंशन नहीं लेना है। और आपको बात कर लें कि रिजल्ट कब जारी होगा, क्योंकि जो यहाँ पे साफ साफ कहा गया है।
पाँच मार्च तक हर हाल में कॉपी जांच समाप्त कर लिया जाएगा और उसके बाद तुरंत टॉपर वेरिफिकेशन किया जाएगा। सभी जिलों के टॉपर को बुलाया जाएगा, साक्षात्कार किया जाएगा और आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, जो कि आपके 15 मार्च से 17 मार्च के बीच जारी किया जाएगा। तो Bihar Board की सबसे पहले अपडेट के लिए, सबसे फास्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें।